जीवन मंत्रा योग ध्यात्म और आईरवेद की वो त्रिवेनी है जिससे आपका जीवन बनेगा स्वस्थ और निरो दोस्तो जीवन मंत्रा को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए क्योंकि जीवन मंत्रा के जो नुस्खे और तरीके होते हैं वो एक्सपर्ट्स की राय के मताविक होते हैं इसलिए चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें आप चाहते हैं कि नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो बेल आइकन को प्रेस कीजिए नॉटिफिकेशन आप पाईए घर वेठे वो भी फ्री में दोस्तो आज हम गंजेपन की बात करेंगे चहरे के साथ बाल हमारी परसनेलेटी को बढ़ा देते हैं और अगर ये उम्र से पहले जड़ जाएं तो बहुत शर्मिंदगी उठानी पड़ती है महिलाओं के मुकाबले पुरुषों में गंजेपन की समस्या तेजी से बढ़ती जा रही है गंजेपन की बज़े से कुछ लोग इतनी शर्मिंदगी महसूस करते हैं कि वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं ऐसे में बहुत सारे ब्यूटी ट्रीटमेंट्स का सहरा लेते हैं लेकिन सबका असर जीरो रहता है अगर आप भी अपने गंजेपन की समस्या से परिशान हो गए हैं तो हम आपको एक तेल बता रहे हैं जो आपके गंजेपन के लिए वर्दान की तरह सावित होने वाला है ये तेल है पुदीने का इसमें ऐसे तत्व पाई जाते हैं जो बालों की समस्याओं जैसे गंजेपन बालों का जढ़ना जेंडरफ आदी को खत्म कर देते हैं इसके अलावा गर्मियों में इसके साथ मालिश करने से सिरदर्द से राहत और छंड़क मिल जाती है दोस्तो हम विस्तार से पुदीने के तेल के फाईदों के बारे में जान लेते हैं नमर एक ये गंजापन को रोब देता है अगर आपके बाल तेजी से जड़ गए हैं और गंजापन हो गया है आपके फेस से ज़्यादा आपका सर फेस दीखने लगा है तो पुदीने के तेल का आप इस्तेमाल कीजिए इस तेल से सिर्की मालिश करने से आपके रोम छिद्र खुलेंगे और नए बाल आएंगे इस तेल से मालिश करने से पहले इसमें बिटामिन E का कैपसूल मिलाएं और रात को सोने से पहले इसको लगाएं इसमें रक्ट प्रभाद तेज होकर बाल तेजी से बढ़ने लगेंगे और खलवट जगह पर भी बाल आने लगेंगे दोस्तो ये तेल बालों को मजबूती प्रदान करता है इस तेल में प्यूल गोन और मेंटों तत्व होते हैं जो बालों को जड़ों से मजबूत करते हैं अगर आप सीधे बालों पर इसे लगाते हैं या फिर नारियल या बादाम के तेल में मिलाकर इसका इस्तिमाल करते हैं तो देखेंगे कि आपके बाल बन गए हैं मजबूत दोस्तो अगर आप अपने बालों की समस्या से परिशान है ड्रेंडरप जादा हो रहा है सकेल्प का रूखापन बढ़ रहा है तो आपके लिए पोदीने का तेल सबसे अच्छा ओप्शन है इसके नियमित इस्तिमाल से बालों में नमी बनी रहेगी बालों को पोशन मिलेगा और बाल बनेंगे चमकदार और खुबसूरत दोस्तो ये दिमाग को छंडा रखता है पोदीने की तासीर बहुत ठंडी होती है इसलिए गर्मियों में इसके तेल की मालिश से दिमाग ठंडा रहता है इसे ठकान और सुस्ती भी हमेशा के लिए दूर हो जाती है दोस्तो ये सिरदर्द को खत्म कर देता है गर्मियों में सिरदर्द की समस्या आम होती है इससे राहत पाने के लिए पोदीने का तेल काफी फाइदे मंद है क्योंकि इसमें दर्द निबारक गुण होते हैं दोस्तो इतने सारे फाइदे आपको पोदीने के तेल से मिल रहे हैं तो क्यों न पोदीने के तेल का इस्तेमाल किया जाए जीवन मंत्रा में आज इतना ही फिर मिलेंगे एक नए विशे के साथ तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें